कर्नाटक में प्रोटेम स्पीकर के तौर पर केजी बोपैया की नियुक्ति को चुनौती देने वाली जेडीएस कांग्रेस की याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। कोर्ट ने कहा कि वो बोपैया का पक्ष सुने बिना कोर्ट से उन्हें नहीं हटा सकते। कोर्ट ने कहा कि उनकी नियुक्ति रद्द करने का मतलब प्रोटेस्ट को आगे बढ़ाना होगा। फ्लोर टेस्ट के लिए बोपैया प्रोटेम स्पीकर बने रहेंगे। कर्नाटक में प्रोटेम स्पीकर को लेकर कल रात से चल रहा बवाल आज सुबह सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के बाद थम गया। प्रोटेम स्पीकर के तौर पर केजी बोपैया की नियुक्ति पर कांग्रेस ने आपत्ति दर्ज कराई थी। बोपैया की नियुक्ति को चुनौती देने वाली जेडीएस और कांग्रेस की याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। कोर्ट ने कहा कि बोपैया अपने पद पर बने रहेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने कांग्रेस की ओर से कोर्ट में बहस कर रहे कपिल सिब्बल की सभी दलीलों को सिरे से खारिज कर दिया है।